अस्सलाम वालेकुम गाइस, ऐसे भी पता चला आप, आप सबको कि PUBG बैन हो रहा है। अभी टेम्पररी बैन हो चुका है और उसकी वजह है कि कुछ लोगों ने सुसाइड किया। अब सुसाइड की बात आती है तो वहाँ पे एक न्यूज़ आई थी कि 30 साल के लड़के ने PUBG की वजह से सुसाइड कर लिया। पहले मुझे बताया जाए 30 साल का लड़का PUBG के सुसाइड कोई कोई कॉमन सेंस वाली बात बनती है? पहले तो ये बात, लेकिन कैसे किया उसने? वो जाहिर सी बात है, ये न्यूज़ आ रही थी कि घर वाले ने रोका और कर लिया। 30 साल के लड़कों को घर वाले PUBG खेलने से रोक रहे हैं और वो सुसाइड कर रहा है। कॉमन सेंस है इस बात की। तो इस गेम के ख़िलाफ़ जो है ना मीडिया जो है ना, आपको पता है मीडिया कैसा रोल अदा करता है, माचिस की तीली वाला, और ब्रेन वॉश करने के लिए भी यूज़ होता है मीडिया बहुत ज़्यादा। बात रही PUBG की, तो PUBG में लाखों ऐसे लड़के हैं जो अपना करियर बनाना चाह रहे थे गेमिंग में, और मैं उनमें से एक हूँ। तो बाकी जैसे कंट्रीज़ हैं, यूरोप कंट्रीज़ हैं, चाइना की है, इंडिया की है, उसमें ई स्पोर्ट्स जो है वो बहुत आगे जा चुका है, गेमिंग कम्युनिटी बहुत आगे जा चुकी है। और मुझे लग रहा था कि पाकिस्तान में भी जा रही है, लेकिन अगर ऐसे चलता रहा तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान की गेमिंग कम्युनिटी आगे बढ़ पाएगी। तो अभी पीटीए ने जो है वो टाइम दिया है कि आप सब जाके ना मेल करो, उन लोगों को बताओ। मैं डिटेल्स जो है ना वो डिस्क्रिप्शन में डालूँगा, आप वहाँ से जाके पीटीए को मेल करो और अनबैन हैशटैग अनबैन PUBG वो हर जगह ट्रेंडिंग में होना चाहिए, अनोनिमस की पब्लिक। ये आप लोगों आप लोगों से रिक्वेस्ट है। फेसबुक यूज़ करते हो वहाँ, ट्विटर यूज़ करते हो वहाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक इसको ना एक दिन में ट्रेंड बना दो, हर जगह नंबर वन ट्रेंडिंग होना चाहिए अनबैन PUBG. और आप सब जाके मेल करो, मेल की जो डिटेल्स हैं वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दूंगा। थोड़ी सी डिटेल में बात करें तो आप मुझे एक बात बताओ, जो एक मैंने डॉक्यूमेंट्री देखी थी, ठीक है, उसमें इंडिया में सिर्फ, ये सिर्फ मैं इंडिया का बता रहा हूँ, पाकिस्तान की डिटेल्स मुझे नहीं पता, बाकी दुनिया की नहीं पता, लेकिन सिर्फ इंडिया में ना हर एक मिनट में एक स्टूडेंट सुसाइड करता है। तो पाकिस्तान में भी कुछ ना कुछ शरह होगी सिर्फ पढ़ाई के प्रेशर की वजह से। तो ये जो इंस्टीट्यूट चल रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ चल रही हैं, कॉलेजेस चल रहे हैं, यहाँ जो लड़के सुसाइड कर रहे हैं, लाइक उनको मजबूर कर दिया जाता है, तो उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए ना। अब मुझे अब एक बात बताओ, PUBG की वजह से कितने ज़्यादा जो लड़के घर से बाहर टाइम गुजारते थे घर में गुजारने लगे। पतंगबाजी पे एक हद तक कंट्रोल हो गया सिर्फ PUBG की वजह से। वन व्हीलिंग होती थी, एक हद तक कंट्रोल हो गया PUBG की वजह से कि गेम घर बैठ के लड़के खेल रहे होते हैं। औलाद अपनी माँ बाप की नज़रों के सामने होती है, लेकिन बैन कर देना किसी चीज़ को, ये तो सोल्यूशन ना हुआ। ये तो लाइक फिर हम कहते हैं हमारा मुल्क तरक्की नहीं करता, सही फैसले नहीं करना आते हम लोगों को।
बहुत दिल दुखा था वाकई देख के और बुरा भी लग रहा था। तो आप लोग हैश टैग अनबैन PUBG हर जगह चलाओ, सब के सब जाके पीटीए वालों को जो उन्होंने मेल दिया वहाँ पे जाके मेल करो और अपने दिल की बात उनको लिखो कि PUBG बैन नहीं होनी चाहिए। बाकी जो लाइक मैं एक डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा कि वो भी आप जाके कॉपी पेस्ट करके ईमेल कर सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर वेयर करो, वायरल करो, ताकि जो है ना ये चीज़ जल्दी से जल्दी हल हो सके, वरना गेमिंग कम्युनिटी पाकिस्तान की ऐसे तो आगे नहीं बढ़ने वाली। या जो लोग अपना करियर बनाना चाहते हैं ना, इतनी सिंपल चीज़ है गेमिंग, जो गाइस हज़ारों वजह होती हैं लड़के नहीं पढ़ पाते, गुर्बत ख़त्म करना। अब आपको पता है गवर्नमेंट जो जॉब्स देने के वादा करती है नहीं दे पाती। ये एक प्लेटफॉर्म था हज़ारों लड़कों के लिए, शायद लाखों लड़कों के लिए जॉब का, गेमिंग। और यहाँ ऐसे चलता रहा तो आप मुझे बताएंगे पाकिस्तान में कैसे पाकिस्तान आगे बढ़ पाएगा। सही फैसला नहीं करते हम लोग हमेशा। तो ये रिक्वेस्ट है आप लोग जो है ना सबके सब जाके ये ट्रेंड चलाओ, और इंशाल्लाह जब हम एक होके एक होके हैशटैग चलाएंगे और मेहनत करेंगे, ज़ोर लगाएंगे ना, तो इंशाल्लाह बहुत जल्द PUBG अनबैन हो जाएगी। तो अनॉनिमस पब्लिक ये रिक्वेस्ट है आपसे, सबके सब जाके हैशटैग अनबैन PUBG हर जगह होना चाहिए, और ये पीटीए का जो मेल है वो आपने हर जगह पोस्ट करना है, उनको मेल करना है अपने दिल की बात, ताकि PUBG जो है वो अनबैन जल्दी से जल्दी हो सके। बाकी अल्लाह ताला हमारे हुक्मरानों को, हमारे लोगों को सही फ़ैसले करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए ताकि पाकिस्तान आगे बढ़ सके। Thank you so much video देखने के लिए। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। लव you, अल्लाह हाफिज़।